नमस्कार दोस्तों मालवी क्लासेस ओफिसियल यूटूब चैनल पर आप से भी का स्वागत है मेरा नाम है आदिति सिंग और मैं आप सब के सामने SSC ZD का पूर में पुछे गए प्रशनों का एक नया सेट लेकर आया हूँ दोस्तों आवाज थोड़ी सी बदली हुई है तो थोड़ा सा इस बात को अज़ेस्ट करते हुए ध्यान से सुनेंगे और ध्यान से देखेंगे इन सेट में जितने भी प्रशन है वो आपके static GKS related है साथ में कुछ current affairs के भी पस्ट में है जो कि आपकी आगामी SSC GD की परिच्छा या किसी भी अन्य परिच्छा में उप्योगी और महतुपूल साबीत हो सकते हैं तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूंगा कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से एर कर दीजिए और इसके साथ साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ठीके लाइक भी कर देंगे और हम इसके बाद वीडियो की सुरुआत करेंगे ठीके दोस्तों अच्छा एक जानकरी और मैं आपसे share करना चाहूंगा कि मालवी classes SSC GD के लिए एक लग बैच जल्द ही सिग रही लांच करने वाला है इसकी जानकरी आपको आगे वीडियो में बने रहेंगे तो अच्छे से दी जाएगी ठीके दोस्तों तो चलिए जल्दी से जल्दी share कर दीजिए और join कर लीजिए जितने भी लोग अभी join नहीं कर पाये हैं उनको share करके आप notification भेज दीजिए जिससे क्या हो जाए वो भी इस session का लाभ ले सके ठीके काफी सारे बच्चे आभी गये है तो देर ना करते हैं आई ये वीडियो की शुरुआत करते हैं गला खराब होने की वज़े से यदि कोई बात ना समझ में आए तो आप comment box में पूछ सकते हैं ये request कर सकते हैं कि sir फिर से बता जीए हब बिल्गुल बब बता देंगो आपको चलिए देखें हम पहला प्रस्न की जानकारी मांग रहा है पहला प्रस्न आप बच्छे से जानते हैं आप अच्छे से जानते है क्या वीडियो बफरिंग हो रही है एक बार बच्चा कमेंट करके जवाब दिजेगा क्या वीडियो बफरिंग हो रही है वीडियो शुरू नहीं हुए है क्योंकि आप सबके जवाब आ नहीं रहे है इसलिए मैं आप से कन्फर्मेशन चाहता हूँ कि क्या वीडियो आपको दिखाई दे रही है कन्फर्म कर देंगे तो ही मैं आप आगे बढ़ूँगा तो ही इसका हल और एक्स्पेलनेशन ठीक है उसकी चर्चा करूँगा मैं आप से ठीक है एक बार कन्फर्मेशन कर देंगे क्या आपको वीडियो दिखाई दे रही है क्योंकि आप सबका कमेंट रहीं आ रहा है कि तब rainy दशितर बापर कमें आप कि एक इस प्रफ्रन का जवाब क्या होगा इस प्लस्फन वावाब बच्चा द्यान रहे सार्टार को क्लिक नहीं करना है किसको क्लिक करना भी या भैस को करना है याद रखियेगा ही के और इक फिल्म भी देखी होगी आपने एक फिल्म देखी होगी कानतारा उस फिल्म में पहले ही दिर्स में दिखाया जाता है भैसों की दवड़ वो कुछ और नहीं बच्चा वही कंबाला ही है ये प्रशना आपके SSC CHSL 2021 2021 में ये प्रशन पूछा गया है SSC CHSL एक्जाम 2021 में ये पूछा गया प्रशना है जब बात करेंगे बुल की जब बात करेंगे बुल या सांड की जिसको बैल भी कहते हैं तब क्या होगा यहां पर हो जाएगा भाईया जल्ली कट्टू हो जाएगा जल्ली कट्टू हो जाए थी जो भारत से ठीक है विदेशी भासा किस रेड़ी में आसकर के लिए भेजी भी गई थी तो जली कट्टू का जो खेल है ये तमिल नाडू में होता है याद रखिएगा ये कहां होता है ये होता है तमिल नाडू में जबकी कंबाला कहां होता है कंबाला होता है भीया कहां पर करनाटक में होता है, कम्माला में जहां भैसो की दौर होती है, वहीं जली कट्टू में, जो की तमिल नाड में होता है, वहां क्या होता है, उसमें साड पर, ठीक है, मानो द्वारा ठीक है, अधिकार करने का या उसको कंट्रोल करने का एक प्रयास किया जाता है उस खेल में ठीक है चलिए SSC CHSL में पूछा गया है याद रखियेगा ठीक है यह प्रश्ण जितने भी प्रश्ण है इस सेट में जितने भी स्टैटिक GK के प्रश्ण है वो कहीं न कहीं किसी एक्जाम में पूछे गया है वो भी SSC के एक्जाम में चाहे वो GD का एक्जाम हो MTS का एक्जा का एक्asant हो या कोई अन्य exam हो उसमें पूछे गए प्रश्णी इसमें रखे गए हैं तो वीडियो में आप फ्रस तक बने हैं गया बाइरे एंगे बने रहने आप सभी जानते हैं इस प्रस्ट के बारे में कहा जा रहा है कि भगवान जगननात की जो यह त्याता होती है रत्यात्रा किस राज्ज का एक प्रशिद्ध तियोहार है अर्थात कहने का मतलब यह है रध जगन्नाथ रध यात्रा किसी राज में यह तोहार मनाया जाता है अच्छे से आप जानते हैं कि पुरी जगन्नाथ का जो मंदिर है कहां पर में या ओडिशा में है ओडिशा में ओडिशा सरकार जो है ये भी प्रश्णियाद रखना ओडिशा सरकार हांकी इंडिया की ब्रैंड अमबेश्डर है ठीक है भारत में हांकी का ठीक है प्रचार प्रशार बढ़ाने के लिए उस खेल को आगे ले जाने के लिए ठीक है ओडिशा गोर्मेंट ने ठीक है टाई अप किया हुआ है ठीक अच्छा बात करें इस रत्यात्र में बात करें तो आप जानते हैं कि तीन रत होते हैं जानते हैं या नहीं जानते हैं ठीक है भगवान जगनास का एक रत होता है जगनास जी का एक रत होता है और दूसरा रत होता है बलभद्र उनके बड़े भाई जी का जिनको बलराम के नाम से आप जानते हैं और तीसरा होत वहाँ एक हपते रुखते हैं फिर वहाँ से ठीक है वापस इनको मंदिर में ले आया जाता है ठीक यदि बात करें इन रथों के नाम की तो याद रखना कि जगनात जी का जो रथ है उसे कहते हैं नंदि घोस ठीक है क्या कहते हैं जगनात जी का जो रथ है वह सोलह पहियो वा रत होता है कितने पहियो वाला 16 पहियो वाला नंदिघोस रत होता है और यदि हम बात करें यदि बात करें बच्चा बलभत के रत की ठीक है तो यह रत होता है ताल ध्वज कौन सा होता है ताल ध्वज और इनके रत में 14 पहिये होते हैं कितने पहिये होते हैं 14 पहिये होते हैं और यदि बात कए सुबदरा के रत की तो इनके रत में 12 पहिये होते हैं और जिसका नाम है दम्य दलन नाम है क्या नाम है बच्चा दम्य दलन नाम है हाल़कि रत के बारे में नहीं पूछेगा और यदि पूछा भी यदि पूछा भी प्रश्ण को Negro क johnND बनाया भी क्या है अच्छा यहाँ पर तीन यहाँ पर तीन अन्य राज्यों का विकलप दिया गया है ठीक है तो आप जानते हैं कि पसचिब मंगाल में मुखरूप से क्या मनाई जाता है दूरगा-पुजा का त recognize और वो भी आप बच्चो ठीक है यदि आपको आवाज मतल要 मेरी आवाज आपको यदि अच्छे से सुनाई दे रही हो ठीक है तो भच्चा थोड़ा सा एप्जिस्ट करने का प्रयास करना क्योंकि आज गला थोड़ा सा खराब है ठीक चलिए महाराष्ट में क्या मनाया जाता है किस कौन सा तिवहार हरसु उल्ला से मनाया जाता है गड़ेश चतूरती का जो तिवहार मनाया जाता है वो कहां मनाया जाता है महाराष्ट में लोकमा तिलग को स्रे जाता है कि उन्होंने भगवान गड़ेश को ठीक है सड़कों के बीचों बीच अर्थात कहने का मतलब लोगों के बीच लाया और इसका स्रे उन्हें ही जाता है ठीक है बिलकुल सही आरती यादों का कहना है गनपति पूजा बिलकुल ठीक है उत्तर प्रदेश में क्या होता है मुख रूप से देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में दसहरा का तेवहार बड़े हरसो लास के साथ मनाया जाता है चीक है चलिए हम आगे बढ़ते हैं देखते हैं कि अगले प्रश्ण में हमारे लिए क्या जानकारी दी गई है चीक है देखो यह प्रश्ण SS CGL 2022 यानि पिछले वर्स की परिच्छा में पूछा गया प्रश्ण है प्रश्ण है क्या बच्चा प्रश्ण कह रहा है ओडिशा का एक प्रसिद लोक्र नित है ठीक है फ्रोक डांस के बारे में पूछा दा रहा है ओडिशा के एक अब यहां पर ध्यान से देखिएगा यद आपको नहीं पता है तो भी थोड़ा सा आप अपना इंटेलीजनस का इस्तिमाल करके इस प्रस्ण का जवाब दे सकते हैं कैसे किस पकार दे सकते हैं क्योंकि आपने पहले से पढ़ रखा है कि काल बेलिया और घूमर यह दोनों कहां के लोकनित्र हैं यह हैं राजश्थान के कहां के हैं बच्चा ये राजस्थान के हैं ठीक बिरहा आप जानते हैं ये पूरवी उत्तर प्रदेश के साथ ये बिहार का कुछ हिस्सा जो है वहाँ पर यह लोक गीत के रूप में प्रचलित है क्या है बिरहा बिरहा नित नहीं है बिरहा लोक गीत है जबकि काल वेलिया और घूमर क्या है ये लोक नित है कहां के राजस्थान के ठीक अब बचा कौन तो जो ब कभी यूटूब पर तो रंगाबती जो है यह ओडिशा का प्रसीद लोकनित है SSC CGL 2022 का पूछा गया प्रश्ण है ठीक है इस वीडियो के सेशन में अंध तक बने रहेंगे आप क्योंकि SSC की परिच्छा में पूछे गए प्रश्ण आपके सामने हम मैं ला रहा हूँ और इस क्रिक्रम में यह जो प्रश्ण है आपके सामने यह तीन बार ठीक है बिल्कुल जही बेटा अजीत प्रताप सिंग सर इंडिया एसिया कप जीत गई है तो क्रिकेट से समन्नित प्रश्ण भी इस सेट सेरीज में हैं आगे बने रहेंगे ठीक है तो उसका जवाब दोनी की को प्रश्ण करेंगे बधाई हो आपको और सभी को कि भारत ने बड़ी बुरी तरह हराते हुए स्रिलंका को क्या कर लिया एसिया कप का खिताब जीत लिया है ठीक है चलिए क्या होगा अब यह कह रहा है अजीत प्रताप सिंग कह रहा है कि सर डी सही है होगा 100% चलिए इस प् एमटीएस दोजार उन्निस में यानी दो साल बाद दुबारा पुछा गया और उसी साल SSC GD की परिच्छा में भी यह प्रश्ण पूछा गया पूछा क्या गया है यह प्रश्ण कि हरी प्रसाच्च और स्किया जी जो है वह किस वाद यंत्र से सम्मंदित है अर्थात किस को अर्थात किस musical instrument को play करते हैं या बजाते हैं तो दिया गया आपके सामने जो दिखाई दे रहा है कौन सा होगा याद रखिएगा बचचा ठीक है वो क्या है बासुरी है क्या है बासुरी है अर्थात जिसको कहते है फ्ल्ूट क्या कहते है फ्ल्यूट कहते है बासुरी कहते है कमेंट बाक्स में जवाब दीजिएगा कि बासुरी में कितने छिद्र होते हैं बासुरी में कितने छिद्र होते हैं बात करे हम सितार की तो इनके लिए फेमस कोन है आप जानते हैं पंडित रविशंकर ग्रैमी पुरसकार भी इन्हें मिला हुआ है म्यूजिक के छेत्र में तो पंडित रविशंकर क्या है ठीक है पंडित रविशंकर सितार से संबंदित है ठीक कमेंट बाक्स में इसका भी जवाब दीजिएगा आप मेंसे काफी सारे लोग मुझे गर्व है कि मैं इंडियन हूँ प्रतेक ब्यक्ति को अपने ठीक है अपने देश पर गर्व होना ही चाहिए चाहे वो किसी भी देश का हो ठीक है क्लियर चलिए अब देखिए तबला की बात करें तो तबला के लिए कोन फेमस है आप जानते हैं जाकिर हुसैन कोन फेमस पताने की कोशिस करेगा कैसा होता है ठीक है चलिए यहां पर मैं आपसे बताओं ठीक है एक कुश्चन आपके लिए दूँ कि आप लोगों में से बहुत सारे लोग गिटार के सौकीन हो सकते हैं या होंगे ही ठीक है प्रश्ण है गिटार में कितने तार होते हैं ध्यान से स तो समझ कर इसका जवाब देना, क्योंकि यह प्रश्ण पूछा जा सकता है परिच्छा में, परिच्छा में पूछा जा सकता है कि गिटार में कितने तार हैं, एक बार किसी परिच्छा में पूछा भी गया है, ठीक है, डिफेंस के एकजाम में पूछा गया है, क्लिर तो अभी आपका जो कर्म है उस पर fokus करेंगे आप ठाथ वीडियो में जो डेटा दिए जा रहे हैं उस पर fokus करेंगे आप ठीक है चलिये आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला प्रश्न क्या है बच्चा यह देखो चित्र वाला प्रश्न है जैसा कि मैंने आपके स आपके सामने कुछ चित्रात्मक प्रश्ण भी लाय जाएंगे और आप से ठीक है आपकी पिक्टोरियल मेमोरी चेक की जाएगी अर्थात आपकी विज्वल मेमोरी चेक की जाएगी यदि आपने मैप को ध्यान से देखा है यदि आपने मैप को ध्यान से देखा है तो इस प् प्रश्न है क्या प्रश्न है बच्चा क्या अस्ट्रेलिया का सबसे दच्छडी राज जो अस्ट्रेलिया की मुख भूमी से अलग एक द्वीप भी है ठीक है जो कि आपको यहां पर दिखाई दे रही है यहां पर यहां पर यहां पर देखो यहां पर इस एरिया में इसकी मु आपसन दिये गए है ठीक है वो कौन-कौन से है भईया ध्यान से देखिएगा वो आपसन है क्या-क्या वो है New South Wales, Queensland, Tasmania या South Australia तो कौन सा होगा क्या होगा इसका जवाब इसका जवाब अब किसी को आ नहीं रहा है अभी तक तो सब बोल रहे थे कुछ न कुछ जैसे ही थोड़ सिंग का कहना है D, ठीक है South Australia जबो बच्चा दचिर में होने के कारण South Australia इसका नाम नहीं हो जाता राधा किशन यादो का जवाब बिल्कुल सही है क्या है इसका जवाब तंश्मानिया होगा क्या होगा तंश्मानिया अरे भाई ये वही स्टेट है जहां पर था यहां इसकी डिस्कौरिय आहां कह सकते हैं समुद्री राष्टे द्वारा ठीक है सबसे पहले Australia जो पहुचा था वह अब्यक्ति कौन था वह समुद्री यातरी कौन था तंस्मान था और उसी तंस्मान के नाम पर Australia के इस स्टेट का नाम करणंड तंस्मानिया की रूप म यहां पर ध्यान से देखना यहां पर यह जो एरिया है ठीक है यह क्या है इसको कहते हैं कौन सा राज है यह है विक्टोरिया तो अस्टेलिया की मुख्य भूमी में सबसे छोटा राज विक्टोरिया है सबसे बड़ा राज प्रस्टिम अस्टेलिया है और इसके साथ साथ ओवराल अस्टेलिया का सबसे छोटा राज है तफ्समानिया जो की एक दुईपीय राज है क्लियर चलिए आगे बढ़ेंगे देखेंगे या इस प्रश्ण के बारे में देखेंगे क्या प्रश्ण पूछ रहा है आपसे यह अभी प्रश्ण ध्यान से दिखिएगा SSC CGL 2020 में पूछा गया है कहां पूछा गया है यह प्रश्ण वो देखा जाये तो ठीके वो साहित कार थे उन्हें आरके नरायन को साहित एकेडमी पुरसकार भी मिला था ठीके किस पुस्तक के लिए मिला था वो पुस्तक भी इसी आपसन में लिखी गई है ध्यान से देखिएगा यहाँ पर लिखा गया है दगाई एक मिनट मैं इसको मिटा देता हूँ पहले मैं सही जवाब तिक कर देता हूँ सही जवाब क्या है सही जवाब है भाईया दजंगल बुक दजंगल बुक ने किसने लिखी है जंगल बुक को आरके नरायन नहीं बलकि किसने लिखी है रूड़याड रूड़ियार्ड किपलिंग ने रूड़ियार्ड किपलिंग ने लिखी है किसने रूड़ियार्ड किपलिंग ने रूड़ियार्ड किपलिंग को साहित का नोबल पुरसकार भी मिल चुका है याद रखियेगा साहित का नोबल पुरसकार भी मिल चुका है इन्हें ठीक है जबकि आरके लश्मण को और ये सभी बुके जो है ये आरके लश्मण से समंदित है आरके लश्मण के अगर हम बात करें तो इनकी एक पुस्तक कौन सी है यहाँ पर दगाइड है जिस पर बहुत ही फेमस भारती फिल्म मनी थी देवानंद की बहुत पहले गा पर न्यास के लिए इन्हें साहित अकेडमी का पुरसकार मिला था किसे बहिया आरके न रायन को क्लियर है समझ में आई बात और ये मालगुडी डेट जो है इनकी कहानिया एक फिक्सनल गाओं था मालगुडी उसी के इर्द गिर्द उसी के आसपास घुमा करती थी clear चलिए हम आगे बढ़ते हैं देखते हैं कि अगला प्रश्ण क्या है अगला प्रश्ण भी SSC CGL 2021 में पूछा गया है ठीके बच्चो ध्यान से देखिएगा कहां पर पूछा गया है SSC CGL 2021 में पूछा गया प्रश्ण है और प्रश्ण है क्या पुस्तक the hitman the Rohit Sarma story के लेखा क इन में से कौन है आपको बताना है आपको बताना है जीतने लोग अभी cricket से सर्मंधित कमेंट कर रहे थे उनके लिए ये cricket से सर्मंधित प्रश्ण आ गया है ठीक है भारती team के जो कप्तान है रोही Sirma है न वो वन डे Asia Cup जो रिषेंटली सिलंका और पाकिस्तान में hybrid मोड में आयोजित किया गया था, उसके विजेता कौन बने है, भारती टीम को बनाने वाले कप्तान रोहिशर्मा, ठीक है, उनके उपर एक पुस्तक लिखी गई है, इस पुस्तक का ठीक है, लेखक कर नाम बताना है, यह प्रश्ण SSC CGL 2021 का प्रश्ण है यह, ठीक है, तो कौन लिखा ह यह पुस्तक, इस पुस्तक को लिखने वाले हैं भाईया, जी कृष्णन एक पत्रकार है, ठीक है, राइटर है, उन्होंने लिखा है, ठीक है, को लिखे है, जी कृष्णन ने इस पुस्तक को लिखा है, चलिए, हम आगे बढ़ते हैं, अनपंप खेन ने भी दो-चार पु चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं कि नया प्रश्न क्या है अब देखें ये प्रश्न SSC JEE SSC के जूनियर इंजीनियर 2021 की परिच्छा में पूछा गया प्रश्न है ये प्रश्न क्या पूछ रहा है ये प्रश्न पूछ रहा है वह प्रविंद मस्तिक रेजी सर नेवी अम क्लास एप पर क्यों नहीं होती बच्चा जल्द ही यह समस्या आपकी कल सॉल हो जाएगी कल नेवी एमार के आपको दो-दो प्रश्ण दिखाई देने को मिलेंगे सक्ति सिंग का कहना है नेविगेशन बहुत अच्छा बहुत अच्छा बेटा बहुत अच्छा जवाब सुन् का पूरा नाम क्या है आप जानते हैं स O N A R ठीक है क्या है '' इसका पूरा नाम'' इसका पूरा नाम क्या है भाई '' अल्ट्रा साउंड जो होता है यह वही चीज है'' क्या है इसको कहते है ''स O से कहते है county' साउंड, नेविगेशन, एंड रेंजिंग, साउंड, नेविगेशन, एंड रेंजिंग, ठीक है, यह है सोनार, ठीक है, तो यहाँ पर आपसे क्या पुछा गया था, क्या जानकारी मांगी गई थी आपसे, आपसे पुछा गया था, कि यह जो इसमें N है, इसका क्या मतलब है इसमें जो N है इसका मतलब क्या है बच्चा इसका मतलब है नेविगेशन सोनार का उपयोग करते कहां है सोनार का उपयोग करते हैं बच्चा कहां पर हम समूद्र के भीतर छुपी हुई वस्तों का ठीक है या हम क्या सकते हैं समूद्र के भीतर इस्थित वस्तों का चाहे वो मान हो चाहे इस्तिरवस्ता में हो उसकी गहराई उसका लोकेशन हम ट्रैक करने के लिए क्या करते हैं इस यंत्र का उपयोग करते हैं ठीक चलिए आगे बढ़ते हैं अब देखें फिर से चित्रात्मक प्रशन आ गया आपके सामने एक बार फिर से आपके सामने चित्रात्मक आ गया और यह प्रश्ण यह प्रश्ण बच्चा SSC CHSL 2017 के एक्जाम में पूछा गया है जिसको आप कहते है combined high secondary level फिक है तो CHSL SSC 2017 का पूछा गया प्रश्ण आपके स्क्रीन के सामने दिखाई दे रहा है इस प्रश्ण का जवाब देने की कोशिस करेंगे तो प्रश्ण है क्या बहुत ही आसानशा प्रश्ण है कि मोना लिशा एक बहुत ही famous painting है मोना लृसा इसकी बहुत ही देखा जाए तो दुरलब के साथ हम कह सकते हैं बहुत ही आजीब कहानी है इस printing के साथ कभी छोरी हो जाती है फिर मिल जाती है ठीक है तो इस famous printing को ठीक है किस पर print किया गया था अर्थात किस base material पर ये printing उतारी गई थी आपस Zug क्या दिया गया है आपके सामने पथर लकड़ी कागज या कपड़े तो क्या बताएंगे, सही जवाब क्या होगा? D बता रहे हैं बच्चे, C बता रहे हैं और B भी बता रहे हैं बचा है, A कोई ये भी बता दो भाई, इसके साथ साथ, ठीक है? ताकि हम इसका सही जवाब दे, ठीक है? किस पर उतारी गई है हमेशा याद रखना बच्चा यह उतारी गई है लकडी पर किस पर उतारी गई है 20 सही आपसन होगा जिन्होंने 20 का आपसन दिया है राधे कृशन यादो बहुत सुन्दर बच्चा आपका जवाब बिल्कुल सही होता है किस पर उतारी गई है लकड़ी पर सवाल अब थोड़ा समय बदल नूँ इसको आप बताईए मोना लिसा पेंटिंग है किसकी इस पेंटिंग के रचैता कोन है इस पेंटिंग के पेंटर कोन है ठीक है किसने इस पेंटिंग को पेंट किया है ठीक है तयार किया है ठीक क्लियर चलिए, जल्दी से बताएगा इस प्रस्ण का जवाब, हम आगे बढ़ते हैं, और देखते हैं, कि हमारे पास अगला प्रस्ण क्या है, ठीक है, चलिए, मैं ही बता जेता हूँ आपको, कि एक famous इटालवी, ठीक है, Leonardo da Vinci, कौन है भी या, Leonardo da Vinci, उनकी painting है, Mona Lisa हो गई, ठीक है, इसके साथ, सालवेटर मुंडी हो गई, बहुत famous famous painting हैं उनकी, ठीक, चलिए, और न केवल painter, बलकि वो एक दार्शनिक भी थे, और एक क्या कह सकते हैं, हम, जोतिस भी थे, चलिए, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं, कि अगला प्रस्ण जो है, हमारे सामने, क्या रहा है, भा प्रस्ण का जवाब दीजिए, कहां इस्तित है, याद रखिएगा, यह संस्थान अक्सर ही चर्चा में बना रहता है, ठीक है, चाहे राजनितिक कारणों से, चाहे सिनेमाई कारणों से, यह संस्थान चर्चा में बना रहता है, इसलिए SSC ने, ठीक है, CGL 2016 की परिच्छा म यह प्रश्ण पूछ लिया आपसे, कि यह बताइए कहां परिच्छीत है, कहां इस्तित है, बी कह रहे हैं बच्चे, ठीक है, बहुत सई सुन्दर बटा, बी, पूरे, यानि कहां परिच्छीत है, यह पूरे में इस्तित है, यदि बात करे, इस संस्थान के वर्तमान अध् अग्षके हैं यहां कह सकते हैं चेयर पर्सन है ठीकूर कमेंट बाक्ष में बताना एनस्ट कहाँ पर है कमेंट बाक्ष में बताना नेशननल इसकूल अफडाव ड्रामा कहा पर है तो EFT जायें फिल्म एंट टेलिविसन इस्टीट आफ इंडिया यानिग announce लेशनल स्कूल आफ ड्रामा ठीक है इन दोनों से जो भी एक्टिंग के जो देखा जाए तो अच्छी एक्टिंग करने वाले इनके जो स्टुडेंट्स है उन्होंने सिनेमा में काफी नाम कमाया है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारा अगला प्रश्ण क्या है प्रश्ण तो बहुत आसान है लेकिन थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा तभी इस प्रश्ण का जवाब दे सकते हैं ठीक है थोड़ा सा दिमाग का इस्तिमाल करेंगे तभी इस प्रश्ण का जवाब दे पाएंगे बच्चो क्लियर चलिए क्या है प्रश्ण सम्मानित किया गया है याद रखना बच्चा 1987 का समय थाथ 1987 वर्स में ठीक है किसे किया गया खान अब्दुल गफार खान जिनको कहते हैं आप क्या सीमांत गाधी भी कहते हैं क्या कहते हैं सीमांत गाधी या फ्रेंटियर गाधी कहते हैं सीमांत गाधी क्लियर क्यों कहते हैं इनको सीमान्त गाधी क्यों कहते हैं इसका जवाब आप देंगे तो खान अब्दुल गफार खान जिन्होंने लाल कुर्ति अंदोलन ठीक है या जिसको कहते हैं खुदाई खिदमतगार जिन्होंने ये सुरू किया था उन्ही को वर्स 1987 में भारत तक दिया गया था ये दिये गया आपसन की ठीक है यदि आपसे पूछे किसी भी देश में कोई पहला क्रिकेटर जो प्रधान मंत्री बना तो कौन होंगे वो होंगे भाईया इमरान खान ठीक है किसी भी देश का केवल पाकिस्तान का नहीं किसी भी देश का पहला क्रिकेटर पहला क्रिकेटर प् पाकिस्तान की पहली महिला प्रधान मंत्री हैं पाकिस्तान की पहली महिला प्रधान मंत्री कौन है बे नजीर भुटो अब हैं का मतलब ये भी नहीं है ठीक है एक तो ये पज़ पे नहीं है और दूसरी ये भूत पुर है इनकी मिर्तुबी हो चुकी है ठीक है लेकिन रिकार करें तो यहाँ पर प्रश्ण आपसे पुछा जा रहा है ध्यान से देखिएगा यह प्रश्ण भी SSC स्टेनोग्राफर 2017 में स्टेनोग्राफर की जो वेकेंसी आती है वहाँ से भी सम्मनित प्रश्ण होते है तो क्या है पुछा जाराएं आप से भारत के तरिक किस देश में तमिल एक кра авधिकारि भुलासा है बहुत ही अच्छा प्रस्ण है बहुत इंपर्टन्ट क्श्न है आपको बताना है आपको को बताना है किस देश में तमिल भी एक official language के रूप में ठीक है include की गई है दिया गया option क्या है आपके सामने Singapore, Sri Lanka यह तथा भी दोनों यानि यह दोनों या इन में से कोई नहीं तो कौन सा होगा इसका सही जवाब इसका सही जवाब अजीत प्रताप सिंग उनका कहना है बिलकुल सही बच्चा क्या होगा याद रखना वैसे तो सिंगापुर में वैसे तो बच्चा सिंगापुर में ठीक है मुख्य आफीसियल लेंग्वेज मलै भासा है ठीक है मैंडारिन वहां की सबसे बड़ी जन संखिया है लेकिन लेकिन वहाँ पर बात किया जाए तो तमिल भी official language है और स्रिलंका में तो आप जानते हैं कि स्रिलंका के उतरी हिस्सों पर उतरी भाग में तमिल्स का क्या है ठीक है एक बहुत बड़ा सा ठीक है population है ठीक clear इस्टेनो अगराफर परिच्छा में पूछा गया प्रशन था तो मैंने आपके सामने इस प्रशन को रखा चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अगला प्रशन क्या कह रहा है प्रश्ण पूछा जा रहा है आपसे कि वह बैग्यानिक ऐसे बैग्यानिक जिन्हें नोबल पुरस्कार नहीं प्राप्त है ऐसे बैग्यानिक जिन्हें अभी तक नोबल पुरस्कार नहीं मिला है और अब मिल भी नहीं पाएगा क्योंकि इन सब की मृत्त भी हो चुकी है तो आप्षन के दावेदाराग हैं, बाकी दो के भी कोई है, कमेंट कर दीजिए, फिर इसके बाद सही अंसर में बता दू seguita यादो प्रियाग रास से ही हैं यह प्रयाग रास्ते हैं, इनका कहना है सी, काफी सारे लोगों का कहना है सी, यार क्या बताओं आपनों को कितनी बार मैंने आप सबको पढ़ा रखा है, कितनी बार आपको पढ़ा रखा है, कितनी और बार यह कुश्चन पढ़ाओं, जब मैं साइंस पढ़ाता हूं, तो यह कुश्चन जरूर करवाता हूँ, कुछ समय बाद ये कुश्चन आपके मेमोरी को टेस्ट करने के लिए मैं बार बार लाता रहता हूँ, फिर भी आप गलत करते हैं, अभी देखिए, अभी देखिए अजीत प्रताब सिंग ने एक दोबारा प्रयास किया है, उसमें भी क्या हो गया, इनका गलत हो गया, ठीक है, क्या होगा इसका सही जवाब, इसका सही जवाब होगा, जगदीश चंदर बोस होगा, याद रखिएगा, पहले तो बात करें, सीवी रमन की, इनको 1930 में भोतकी का नोबल पुरसकार मिला था, और ये एसिया में, एसिया में बिज्ञान के छेतर में, नोबल पुरसकार जीतने वाले पहले बेक्ती थे, ना केवल भारत में, बलकि पूरे एसिया की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, क् सिक्वेंसिंग की खोज करने के लिए, ठीक है, किसे मिला था, हर्गोविंद खुराना को, या हम ये भी कह सकते हैं, कि प्रयोक साला में, जीन का संसलेशन करने के लिए इने मिला था, हर्गोविंद खुराना को, कब मिला था, 1968 में, चिकित्सा का नोबल पुरसकार मिला था यदि बात करें एस चंद सेखर की तो इन्होंने एक थेरी दिया था किसकी थेरी दिया थी भाई या ब्लैक होल का सिधांत दिया था यानि आप इसी से सम्मंदित जानते हैं चंद सेखर सीमा के बारे में जानते हैं या नहीं जानते हैं चंद्र सेखर सीमा के बारे में आप जानते हैं तो वह सीमा क्या है उस सीमा के अंतरगत किसी तारे का थीक है जो दरबिमान है वह कितना आधिक्तित हो सकता है क्लियर तो इसके लिए चंद सेखर को सुबर्मणियम चंद सेखर को 1987 में माफ किजेगा 1983 में भौतकी का नोबल प्रसकार मिला था ठीक है और जब कि जगदीश चंद्रबोस किसे समंदित है आप जानते हैं कि जगदीश चंद्रबोस ने ठीक है किसका आविश्कार किया था किसको रूड़ा था पहले तो क्रेस्कोग्राफ का आविश्कार किया था और ये क्रेस्कोग्राफ क्या करता है पौधों की बृद्धी को अमापन करता है जगदीश चंद्रबोस पौधों में भी ठीक है सम्वेदनाय होती है जीवन होता ह इसकी खोज किया था इनोंने चलिए आगे बढ़ते हैं जगदीश चंद्र बोस को नहीं मिला तव नोबल प्राईज बाकी तीनों को मिल चुका है चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं कि हमारा अगला प्रश्ण क्या है यह प्रश्मिया ध्यान से देखना SSC CPOSI 2019 एक अच्छी सी परिच्छा होती SSC की CPOSI उस परिच्छा में पुछा गया प्रश्न है क्या कह रहा है यह प्रश्न कह रहा है भारत का सर्वोच साहित पुरसकार है अच्छा आपकी जानकारी कले में बता दू कि यह प्रश्न है ठीक है दो चार हपते पहले दो चार हपते नहीं कह सकते हैं कि दो हपते पहले ठीक है यह प्रश्न है कौन बनेगा करोड़ पती में भी पूछा गया था कि भारत का सर्वोच साहित पुरसकार कौन सा है तो देख ठीक है यह जानकारी बढ़ जाएगी दो-दो प्रकार के ठीक है सही जवाब क्या होगा इसका C C कहा रहा है काफी सारे बच्चे कुछ लोग D भी कहा रहा है जो C कहा रहा है उनसे मेरा ये सवाल है कि क्या आपने अपने दिमाग को निकाल कर सुला दिया है केवल आप ही जग रहे हैं अरे भाईया नोबल पुरसकार भारत का थोड़ी न है यहाँ पर प्रशन क्या पुछा जा रहा है प्रश्ण पुछा जा रहा है भारत का सरोच साहित पुरसकार और आप बता रहे हो नोबल प्राइज नोबल प्राइज भारत द्वारत दिया जाता है क्या होगा इसका सही जवाब इसकी भासा के साहित कार थे ठीक है इनको सबसे पहले मिला था 1965 में 1965 में यही इस पुरसकार की शुरुआत हुई थी गह तो पहले विनर कौन है। संकर कुरूप है अच्छा इसके साथ सात्यदी में बात करूँ इसके साथ सात्यदी में बात करूँ तो साहित एकेद्मी साहित एकेद्मी जो है ठीक है इसका हिंदी का जो पुरसकार है सबसे पहले 1955 में क्योंकि साहित एकेद्मी का जो पुरसकार कई भासाओं में दिया जाता है अलग-अलग भासाओं में हिंदी के लिए बात करें तो सबसे पहले मिला था किसको माखन लाल चतुरुवेदी को किसको मिला था माखन लाल चतुरुवेदी को चतुरुवेदी ठीक है इनको मिला था क्लियर ब्यास सम्मान की हम बात करें तो ब्यास सम्मान बच्चा ठीक है यह वर्स 1991 में शुरू हुआ था और अब इसका जवाब आप देंगे कि सबसे पहले यह पुरसकार किसको मिला था ब्यास सम्मान केके बिडला फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जाता है ठीक है तो इन में से किस देश का नया नाम इस स्वातिनी है इस प्रस्न का जवाब देंगे आप कि किस देश का किस देश का नया नाम इस स्वातिनी है सविता यादो प्रयाग राज क्या कहना है ए क्या इस प्रस्न का जवाब दे रही है या आप या पिछले प्रस्न का अनन्या भारती भी ज्वाइन कर ली है सेशन को तो अनन्या जी आपका भी स्वागत है सेशन को बच्चा लेट नहीं 10 बजे ज्वाइन कर लेना चाहिए और मैं तो कहूंगा कि आप 7 बजे से लेकर 10 बजे का जो स्लॉट होता है 11 बजे तक का या बेसिकली SSC GD के लिए डेडिकेटेट स्लॉट है इसमें ठीक है इसमें जोईन करने के बाद आपको आपकी अपनी तयारी का अस्तर पता चलेगा इसके साथ साथ आपका जो कलेक्शन्स है कुश्चन्स का उसमें कुश बेटर कुश्चन्स और कुश अच्छे कुश्चन्स का इजाफा ही होगा आपको ये क्या करेगा आपको ये लाभ ही देगा नुकसान नहीं देगा एक प्रसिद्ध एक प्रसिद्ध बज्यानिक Benjamin Franklin ने भी कहा है कि सिच्चा में किया गया निवेस सबसे ज़्यादा ब्याज देता है तो सिच्चा में ग्रहन करेगे बच्चा तो क्या होगा आपको ज़्यादा से ज़्यादा ब्याज मिलेगा उसका रिटर्न मिलेगा ठीक चलिए क्या जवाब है इसका इस प्रशन का जवाब है बच्चा क्या इस प्रशन का जवाब है Option D यानि जिसको कहते है क्या स्वाजी लैंड एक देस है अफ्रिकी देस है स्वाजी लैंड कोई अफ्रिकी सायद देस है ठीक है इग्जैक्ट मुझे नहीं पता यहाँ पर लेकिन स्वाजी लेंड ने क्या किया था वर्ष 2018 में अपना नया नाम रख दिया क्या इसने कर दिया इसको क्या इस स्वातिनी कर दिया ठीक है अभी आपको समाचार मिला होगा कि भारत सरकार जो अर्तमान भारत सरकार है वह प्रयास कर रही है कि भारत का जो दो न अब ये तुर्किये हो गया है ये क्या हो गया है अब ये हो गया है तुर्किये जो हॉलैंड था अब ये नीदर लैंड हो गया है ठीक है अब ये क्या हो गया है अब ये हो गया है नीदर लैंड हो गया है क्या है नीदर लैंड है ठीक जो चेक गणराज है अब इसका नया ना इसी प्रकाष स्वाजी लेन का नया नाम क्या हो गया इस्वातिनी हो गया इस्वातिनी हो गया थिक क्लियर चले हमको भी लग रहा है यार ठीक है दो नहीं होगा क्या होगा दी हो जाएगा complete चलिए हम आगे बढ़ते हैं देखते हैं कि अगला प्रस्ण क्या है आपको बताना है हाल ही में आपको बताना है इस प्रस्ण का जवाब देना है हाल ही में किस देश ने पहली बार बास्केट बाल भी सुकब जीता है ठीक है याद रखिएगा जो क्रिकेट भी सुकब कराता ह उस संस्था का नाम है ICC, ठीक है, ICC क्रिकेट विसुकप का योजन कराती है, बस नेम ही चेंज करेगा इसके अलवा और कोई काम नहीं तो लोगों के पास, ऐसा नहीं है, नाम चेंज करना भी ठीक है, किसी भी किसी कोई नो कोई इसका कारण होगा, ठीक है, यह भी सरकारी और प्रसासनिक प्रक्रिया का एक हिस्सा होता है, ठीक, छलिए, ICC क्रिकेट भी सुकप कराता है, आप जानते हैं कि फीफा क्या कराता है, फुटबाल भी सुकप का आरेजन कराता है, तो उसी प्रकार बच्चा, यह जो बास्केट बाल का भी सुकप है, ठीक है, इसका आयोजन या इससे समन्दित जो regulatory body है उसको कहते है क्या फीबा कहते हैं कमें फीबा का मुख्याले आपको बताना है ठीक साथी साथ इस प्रशन का भी जवाब देना है कि यह कौन सा देश है जिसने पहली बार basketball विसुकब जीता है तो कौन है बहिया जर्मनी है वो कौन है जर्मनी है ज दर्विया को हरा दिया था ठीक है बास्केट बाल विसुकब 2023 की बात करें ठीक है 2023 बिसुकब की बात करें बास्केट बाल की ठीक है तो यह तीन देशों में आयोजित हुआ था कहां कहां आयोजित हुआ था इंडोनेशिया कहां कहां हुआ था ध्यान से देखना में इसके साथ साथ कहां हुआ था जापान में और कहां हुआ था फिलिपिन्स में तीन देशों में इसका आयोजन हुआ था फाइनल में जर्मनी ने सर्विया को हराया और जर्मनी पहली बार बास्केरबाल विसु कब जीता था चलिए आगे बढ़ते हैं देखते हैं कि हमारा अगला प्रश्ण क्या है अगला प्रश्ण कह रहा है आपसे कि बिश्व के सबसे बड़े और सक्तिसाली राकेट का निर्माड किसे ने किया है बिश्व के सबसे बड़े और सक्तिसाली राकेट का निर्माड कोन कर रहा है तो ध्यान से देख रहा है इसका जवाब क्या होगा Space X है इसका जवाब क्या होगा बच्चो नासा नहीं होगा क्या होगा Space X होगा Space X इस रॉकेट को इसका नाम क्या इस राकेट का नाम मैं बता दू इस राकेट का नाम है Starship क्या नाम है Starship है और यह अब तक का सबसे बड़ा रॉकेट है किसी भी देश दोरा किसी भी संस्था दोरा बनाया गया सबसे बड़ा रोकेट है ये क्लियर बात समझ में आई अच्छा यह स्टार सिप का जो इनका प्रोग्राम है एलन मस्क का ये 2025 में 2025 में यह मून मिशन यर्थात कहने का मतलब चंद्रमा पर एस्ट्रोनार्स को ले जाने वाले है क्लियर तो बच्चो आप देख रहे हैं न कि आपके सामने बढ़ियां बढ़ियां कुस्चन्स लाए जा रहे है रिसर्च बेस्ट कुस्चन है जो कि विभिन पकार की परिच्छाओं में पूछे गया है और इसके साथ साथ इसके साथ साथ उनका न किवल हल बलकि बिल्कुल सटीक एक्स्पिलनेशन भी दिया जा रहा है आपको तो बच्चो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप यदि अपनी तयारी को और अच्छे से बढ़ाना चाहते हैं तो 25 तारीक को मालवी क्लासेज मालवी क्लासेज 25 तारीक को जो आगामी 25 तारीक है यानि 25 सितंबर को एकलब बैच लांच कर रही है क्या लांच कर रही है एकलब बैच लांच कर रही है ठीक है और इसके लिए इससे सम्मंदित सभी जानकारी आपको तब प्राप्त हो पाएंगी जब आप बच्छा Google Play Store से मालवी Classes का Official Android App इंस्टॉल कर लेंगे क्लियर चलिए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमारा अगला प्रस्ण क्या है ठीक चलिए ये भी बढ़िया सा प्रस्ण है बहुत ही बढ़िया प्रस्ण है और मैं इस प्रस्ण की गारंटी लेता हूं मैं इस प्रस्ण की गारंटी लेता हूं कि ये आगामी किसी ने क सी भरती परिच्छा में यह प्रश्ण पक्का आने वाला है इसको लिख लो ठीक है अब यह प्रश्ण है क्या देखो associate देशों का वह क्रिकेटर जिसने टी-20 अंतर राश्टी क्रिकेट में 100 विकेट लिया है पहली ऐसी खिलाडी या पहला ऐसा खिलाडी associate देश क्या होते हैं सवाल आता है associate देश क्या होते हैं तो बच्चा देखो जो ICC का ICC का regular member नहीं है regular member कौन है जो मुख्य देश है जैसे भारत Australia England New Zealand दच्छे अफरिका पाकिस्तान स्री लंका विस्ट इंडीज अफगानिस्तान बंगला देश यह क्या है यह है regular member उसके ठीक है और जो बाकी जो देश होते हैं जैसे नेपाल हो गया जैसे हम बात करें तो अमेरिका हो गया ठीक है जैसे अने देशों की बात करें तो यह जो छोटे छोटे देश जो अभी क्रिकेट खेलना शुरुकिया है जैसे बात करें चाइना ने इस्में हाथ ठीक है तो चाइना पहली बार किसी छेतर में फेल हो रहा है तो अगर हम सिर्फ एसोसियया देशों की बात करें तो अभी पहला खिलाडी या पहली खिलाडी जो हम कह सकते हैं ठीक है वो अपना है या पनी है जिसने सो विकेट लिया है तो उस खिलाडी का नाम क्या है नाम है भईया क्या नाम है नटाया पूछातम ठीक है ये एक महिला खिलाडी है कहां कि अभी किसी बच्चे ने सही जवाब दिया था ठीक है यूवी माहे ने बिल्कुल सही बच्चा जब इनका नाम ही यूवी है तो जाहिर सी बात है यूराज की तरह ये भी क्रिकेट प्रेमी कहीं न कहीं होंगे ठीक है तो क्या है ये थाइलाइंड की महिला क्रिकेटर हैं और इन्होंने क विकेट लेने का कारणामा किया है और ऐसी पहली क्रिकेटर बनी है ठीक है महिला पुरुस दोनों मिला कर जिन्होंने सो विकेट लिया है जो की एसोसियेट देशों से सम्मंदित है बात करें अनविकल्पों के बारे में तो यहाँ पर देखेंगे जो आपसन भी है सियाज रूल इदरूस यह कहां के है भईया यह मलेशिया के है यह कहां के है यह मलेशिया के है यह अभी पुछा जाएगा प्रस्ट यह अभी लिखे लिख लो यह जो प्रस्ट है इसके सम्मंदित आपसन आपसे पुछे जाएंगे सियाज रूल इदरूस जो है मलेशिया के क्रिकेटर पहली बार यानि पहला कोई क्रिकेटर है ठीक है पहला खिलाडी पहला खिलाडी या पहला क्रिकेटर कह सकते हैं क्रिकेट के खेल के बात हो रही है जिन्होंने T20 में T20 मैच में कितने विकेट लिये हैं साथ विकेट लिये हैं कितने साथ विकेट लिये हैं किसी एक मैच में किसी भी एक T20 मैच में पहला खिलाडी जिसने साथ विकेट लेने का कारणामा किया होका है सियाजरूल इदरूस मलेशिया के हैं इन्होंने चाइना के खिलाफ या उकलब्दी हांसिल की है ठीक बात करें यहाँ पर Amelia Care की तो यह New Zealand की महिला क्रिकेटर है आल राउंडर है बहुत अच्छा खेलती है मैं महिला क्रिकेट भी देखता हूँ तो यह मेरी फेवरिट क्रिकेटर में से एक है ठीक है बात करें Amelia Care की Amelia लिया केर सबसे कम उम्र में सबसे कम उम्र में 12 सतक लगाने वाली खिलाडी है सबसे कम उम्र में वंडे में ODI में 12 सतक ठीक है दबल सेंचुरी मालने वाली खिलाडी है अच्छा ना किवल इतना ही बल्कि एकमात खिलाडी है जिनोंने एक ही मैच में जबकि एक ही मैच में ऐस कारणामा किया, क्लियर है, तो क्रिकेट से, खेल से समंदी भी प्रशन पूछे जाते रहते हैं, ठीक है, अब यहाँ पर करंट फेर से समंदी एक फैक्ट आपको आपके सामने दिया जा रहा है, एक जानकारी दी जाए रही है, और वो फैक्ट है, क्या बच्चा, देखो यह की एक महिला है, ठीक है, जिन्हों ने पाकिस्तान की पहली, पाकिस्तान की पहली मिस यूनिवर्स बनने का, ठीक है, खिताब जीता है, अर्थात कहने का मतलब क्या है, समझगो प्रशन को, अभी मिस यूनिवर्स की प्रतियोगता हुई नहीं है, मिस यूनिवर्स की प्रति प्रतियोगता में भाग लेंगी और ऐसा करने वाली मिस इंडिया 2023 नंदनी गुकता बिल्कुल सही बिल्कुल सही ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा ऐसा मिस उनिवर्स की प्रतियुकता में भाग लेने वाली पहली महिला बनने का गवरो इन्हें मिलने जा रहा है किसको एरिका रॉबिन को और यह प्रतियुकता नमंबर में अलसल और इसके साथ साथ मैं आपसे वादा करता हूँ कि यदि आप प्रती दिन 10 बजे GKGS SSC GD का प्रैक्टिसेशन हमारे साथ ठीक है जॉइन करते हैं तो आपकी तैयारी में निश्चित रूप से कुछ क्या होगा ठीक है लाव ही होगा बच्चो कोई इससे हान ही नहीं होगी और इसके साथ मैं बताना चाहूँगा कि जल्दी ही मालवी क्लासेश रेगुलर बेसिस पे सारे फेट बैचो को लांच कर रहा है यानि कहने का मतलब जहां पर जो रुका था उसको री स्टार्ट कर रहा है कल से ही इसके साथ साथ मैं आपको एक जानकारी देना चाहूँग जल्दी से जाकर गूगल प्ले स्टोर से मालवी क्लासेश एंड्राइड ऑफिस्यल एप आप इस्टाल कर लेंगे जिससे आपकी पहुँच हमारे तक हो जाएगी और इसके साथ साथ मैं बताऊंगा कि बस 25 तारिक को अर्थात कहने का मतलब यह है बहुत जादा दिन नहीं है आगामी 25 तारिक को मालवी क्लासेश एससी जीडी के लिए एससी जीडी के लिए ठीक है एकलब बैच लांच कर रहा है क्या लांच कर रहा है एकलब बैच लांच कर रहा है जिसमें आप भाग लेकर जिसमें जिस बैच को आप जोईन करके ठीक है अपनी तयारी को आगे बढ़ा सकते हैं अभी आपके पास golden टाइम है फरवरी में एक्जाम होगा SSC GD का तो फरवरी तक आपकी त्यारी इतनी बहतर हो जाएगी कि फिर आप भी confident हो जाएगे कि हाँ सर बिल्कुल अब हमारी त्यारी हमें ऐसा लग रहा है कि हमारा एक्जाम क्लियर हो जाएगा या हो सकता है ठीक है चलिए अच्छा एक request आप से और है बच्चा यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो like कर दीजिए यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो like कर दीजिए और share भी कर दीजिए और इसके साथ साथ comment करके बताईए कि वीडियो आपको कैसा लगा ठीक है comment करके बताईए कि वीडियो आपको कैसा लगा अखिलेश 24 सर कह रहा है love you सर love you too सर आप बहुत जबर्दस परसन है ठीक है चलो बच्चो अच्छा इसी के साथ मैं इस वीडियो का मैं यहाँ पर समासन करना चाहूंगा कटपा सर कटपा सर मेरे गले की टेंसन लिये हुए है देखिए गरम पानी लेकर आया है मेरे लिए नमक मिला कर ठीक है चलिए अच्छा चलिए ठीक है बच्चो तो आज हम आपसे विदा लेना चाहेंगे अब हम कल आपसे इसी प्लेटफरम पर इसी जगाए इसी समय मिलेंगे तब तक के लिए दोस्तो नमस्कार जैहिं जैभारत आप मस्त रहें पढ़ते रहें अपनी तयारी को आगे बढ़ाते रहें सुभरात्री आपका कल का जो दिन है वो मंगल मैं हो और इसके सासाताथ कल इसी समय हमसे फिर से जूर सके ठीक है बच्चो तो धन्यवाद सेशन में आंतर तक बने रहने के लिए शुभरात